एक अंधे कतल की गुत्थी को स्नेफर डॉग ने सुलजा दिया है। स्नेफर डॉग जॉंटी खून सुंगने के बाद घर में ही चक्कर लगाता रहा। इस बीच अचानक उसने मृत्का के बेटे जितेंद्र का हाथ अपने मूँ में दबा कर हत्या का संधे जता दिया। और कल्यूग बेटे के कारनामे का खुलासा हो गया। फॉरंसिक एक्सपोर्ट अखिलेश भारगव का मत था कि कोई बाहर का व्यक्ति अंदर नहीं आया है। हत्या के बाद कोई घर से बाहर नहीं गया है क्योंकि मृत्तक का खून घर के ही अंदर तक फैला है। ठोस साक्ष मिलने के बाद जितेंद्र को ठाने बुला कर पुछ दंदा कुछ करता नहीं है, कभी दोपैसे कमा कर हाथ पर रखे नहीं और साहब को रात में चाय चाहिए। यह बाद जितेंद्र को इतनी चुप गई कि उसने मा की हत्या कर दी। उसने सोती मा की कनपटी पर हतोड़े से प्राहर किया। इसके बाद फनर से उसका गला रेता और गरदन पर पेचका से भी कई वार किये थे। इसके बाद बात्रून में जाकर कपड़े साथ किये और बाद में पत्नी के पास जाकर सो गया। इसबल और FSL की टीम दोरा साक्षे संकलन किया गया वैग्यानिक साक्षे देखे गए जिसके आधार पर यह संका हुई कि कोई जरूर घर का अंदर का ही व्यक्ति हो सकता है। पुलिस डॉक को ही बुलाए गया जिसने बहुत अच्छा रोल किया और उनने जो उसका लड़क कि वो चुकी बेरोजगार था तो बार-बार मा उसको टोकती थी कमाने के लिए कहती थी इसी से तंगा करके उसने हत्या किये। संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटमीती तक दख आप क्या था? आप देख रहे हैं तखल न्यूर